तो चलिए यहाँ पर बात करेंगे पाकिस्तान वनडे कप का। तो देखा जाए सेंट्रल पंजाब वर्सेस सिंध के बीच मुकाबला खेला जाएगा। देखो इनका लाइनअप नहीं आएगा तो हम लोगों के लिए बेहतर रहेगा। दूसरी बात देखो, अगर यदि लाइनअप ना आए तो मैं team दूंगा और अगर यदि लाइनअप आ जाए तो आप वीडियो से खुद खेल लेना। ऐसा क्यों? क्योंकि लाइनअप नहीं आएगा तो हमारा वर्क करेगा जो मैं रणनीति के हिसाब से देता हूँ और विन भी करने के चांस रहेंगे। और लाइनअप नहीं आएंगे तो खुद से भी खेल सकता है और दूसरी बात क्लेश भी नहीं होगा। ऐसे मैच में क्लेश बहुत ज़्यादा अधिक होता है, तो कोई दिक्कतें नहीं, इसके लिए आपको तैयार रहना है। लेकिन अगर यदि दोस्तों इस मुकाबले को खेलना चाहते हैं तो बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है हमारे टेलीग्राम चैनल को आपको ज्वाइन करना, क्योंकि वहाँ पर फाइनल team तो मिलेगी जिस team से मैं खुद खेलता हूँ। इनके अलावा ऐसे मैच बहुत सारे मैच का लाइनअप नहीं आता और मैं कहीं ना कहीं से देने का प्रयास करूँगा, तो वहाँ पर आप जुड़े रहोगे तभी आप कुछ अच्छा कर पाओगे। तो हमारे टेलीग्राम चैनल को आपको ज्वाइन करना किस प्रकार है मेरे भाई, जैसा कि आप हमारा इस प्रकार से वीडियो देख रहे होंगे, ये हो गया डिस्क्रिप्शन, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे यहाँ पर क्लिक करेंगे नीचे आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक दिखाई देगा। इस ब्लू वाले पे, ब्लू वाले पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करते ही हमारे टेलीग्राम चैनल पे चले जाओगे, वहाँ पर दिखेगा ज्वाइन, आपको ज्वाइन हो जाना है। वहीं पर मिलेगी फाइनल team, जिस team से मैं खुद खेलता हूँ। एक चीज़ और मेरे दोस्तों, हमारा टेलीग्राम चैनल आपको इस प्रकार से दिखाई देगा, क्योंकि बहुत सारे फेक चैनल बने हुए हैं जो हूबहू आपको Domestic Playing11 नजर आएंगे, उनसे आपको बचना है। ओरिजिनल चैनल वीडियो के डिस्क्रिप्शन लिंक के जरिए ही जुड़ना है। तो दोस्तों सबसे पहले सिंध के लास्ट तीन मैच का स्कोर कार्ड यहाँ पर देखेंगे। तो ये तीसरा मैच का स्कोर कार्ड देखा जाए, एस आयु पैंतीस, एस खान यहाँ पर शारजिल खान पैंतीस जड़े। इनके अलावा यहाँ पर दानिश अजीज तिरपन रन की पारी खेले, बेहतरीन ऑलराउंडर है, थोड़ा सा इस पर नज़र डालना है। अब गेंदबाजी पे देखी जाए तो अनवर अली जो कि Dream11 पे एड नहीं था जो मैच खेला गया था, अनवर अली काफ़ी बढ़िया, इस बार एड इनको कर दिया गया है, खासा ध्यान इस पे देना है। दानिश अजीज एक विकेट जरूर ले गए, एस आयु पार्ट टाइम गेंदबाजी करते हैं। एस धानी एक विकेट के साथ एक मेडन के साथ एक विकेट और आसिफ महमूद ने यहाँ पर एक विकेट लेके थोड़ा सा महंगा साबित हुआ। अब बात करें सिंध के दूसरे मुकाबले का, पहले इन्होंने गेंदबाजी किया, मोहम्मद हसनैन इंटरनेशनल बॉलर है, एक मेडन के साथ दो विकेटें ले गए। आसिफ महमूद भी दो विकेटें ले गए, अच्छी गेंदबाजी। अनवर अली जिन्हें अब ऐड किया गया, इन्होंने तीन विकेटें और दानिश अजीज को यहाँ पर एक विकेटें मिला था। एस आयूब चार ओवर में छब्बीस रन देकर कोई विकेटें नहीं ले पाए। बल्लेबाजी देखी जाए शारजिल खान एक कम सत्तर, ओविन यूसुफ यहाँ पर देखा जाए निन्यानवे रन की पारी खेली, शतक से बस रह ही गए क्योंकि इनकी team विन कर गई। इनके अलावा साद खान खेला था, अठारह रन जड़े, जिनका क्वादर आजम ट्रॉफी में जबरदस्त रिकॉर्ड था। एफ अली एवरेज बल्लेबाज है, पार्ट टाइम गेंदबाजी भी करने की क्षमता रखता है, एक रन। दानिश अजीज जबरदस्त पचास रन की जबरदस्त पारी भी खेली और अनवर अली तो कमाल के है ही, ऐड किया गया है तो थोड़ा सा हम लोगों को भी ध्यान देना चाहिए। दोस्तों तीसरा स्कोर कार्ड यहाँ पर देखते हैं और आखिरी एस आयुब यहाँ पर चार रन, शारजिल खान चार रन, ओविन यूसुफ जीरो पे, एफ अली चौबीस, जरूर कुछ अच्छी पारी खेली संभालने का। एम सुलेमान ने बासठ रन की पारी खेलकर पारी को अच्छा खासा यहाँ पर संभाला। इनके अलावा दानिश अजीज ने छत्तीस रन की जरूर पारी खेली और अंत पे अनवर अली ने यहाँ पर 18 रन की पारी खेली। गेंदबाजी इसकी देखी जाए तो गेंदबाजी एस धानी तीन विकेटें ले गए, मोहम्मद हसनैन मेडन के साथ दो विकेटें, अनवर अली एक मेडन जरूर डाले, आसिफ महमूद यहाँ पर एक विकेटें ले गए थे। दोस्तों सेंट्रल पंजाब के लास्ट के तीन मैच का स्कोर कार्ड देखा जाए, पहले गेंदबाजी के यहाँ पर यू मीर ने यहाँ पर चार विकेटें लेके गजब का स्पिन गेंदबाज है ये। इनके अलावा इनकी बल्लेबाजी में यहाँ पर मोहम्मद शहजाद ने यहाँ पर चौवन रन की, अहमद शहजाद ने यहाँ पर चौवन रन की पारी खेली। मोहम्मद फैजन पार्ट टाइम गेंदबाजी बाईस रन की पारी। टी ताहिर क्वादिरी आजम ट्रॉफी में जबरदस्त रिकॉर्ड था, यहाँ पर इकसठ रन की पारी खेली। क्यू अकरम उन्नीस रन की पारी खेली, जे अली यहाँ पर अट्ठाईस और जेड गोहर उनचालीस रन की पारी खेली, जो कि एक स्पिन गेंदबाजी के लिए जाने जाते हैं। इनके अलावा दोस्तों इनका दूसरा स्कोर कार्ड देखा जाए तो यहाँ पर सेंट्रल पंजाब की बात की जाए, मोहम्मद फैजन ने इक्यावन रन की पारी, क्यू अकरम एक सौ इकतीस रन की जबरदस्त इनिंग खेली। यहाँ पर इनका देखो करियर रिकॉर्ड काफ़ी ज़बरदस्त था और देखा जाए सीरीज में कुछ खास नहीं कर पा रहे थे। ये 131 रन की पारी ने इनको काफ़ी ज़्यादा मजबूती दिया और अब ये अच्छे लय में भी दिखाई दे रहे हैं। इनके अलावा आमिर यामिन तीन विकेटें ले गए, मोहम्मद अली को एक विकेट, जेट गोहर एक विकेट और यू मीर इनके स्पिनर एक मेडन के साथ दो विकेटें ले गए थे। इनके अलावा इनके तीसरा और आखिरी स्कोर कार्ड देखा जाए, सेंट्रल पंजाब ने पहले बल्लेबाजी किया, अहमद शहजाद ने इकहत्तर रन की पारी खेली, क्यू अक्रम अंठावन इनसे पहले शतक जड़ के आ रहे हैं। इस बादर जो कि पार्ट टाइम गेंदबाजी करते बल्ले से चालीस रन का अच्छा योगदान दिया। यू मीर हमेशा गेंदबाजी गजब कर रहे हैं, लेकिन जो उनतीस रन की यहाँ पर आक्रामक पारी खेली ये और भी इन्हें बेहतर साबित करता है। जेट गोहर बारह पे सत्रह ये भी गेंदबाजी करते हैं, यानी ऑलराउंडर अच्छा खासा है। इनके अलावा यहाँ पर यू मीर पाँच विकेटें लेके, जेट गोहर एक विकेट, क्यू अक्रम ने यहाँ पर दो विकेट, साथ में बल्लेबाजी से भी अंठावन रन। एम अली डेथ ओवर में डालते हैं, खासकर एच शाह और एम अली डालेंगे तो थोड़ा सा खास ध्यान देना है, पहले गेंदबाजी इनकी टीम करेगी तो। तो मेरे भाई ज़्यादा कुछ नहीं देखेंगे, सीधे कॉम्बिनेशन पे बात करेंगे। लेकिन इससे पहले अगर यदि हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो तो जल्दी से जाकर सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि Dream11 से रिलेटेड कोई भी अपडेट आता है मैं सबसे पहले इन्फॉर्मेशन दे देता हूँ। इनके अलावा कुछ जानकारी लेना इंस्टाग्राम पे मैसेज करो, मैं वहाँ पर सारे लोग का रिप्लाई भी देता हूँ, वो भी बेहतर तरीका से। दोस्तों विकेट कीपिंग में दोनों सेम विकेट कीपर है, ज़्यादा खास रिकॉर्ड नहीं, एवरेज है। वैसे जे अली का रिकॉर्ड थोड़ा सा इनसे बेहतर है। इनके अलावा तीन बल्लेबाज पिक किया, ओबिन यूसुफ के ऊपर नजर डालना काफ़ी बढ़िया, जब भी खेलते हैं बड़े पारी खेलते हैं। इनके अलावा साद खान क्वादिरी आजम ट्रॉफी में इनका अच्छा रिकॉर्ड था। इनके अलावा ए सुलेमान लास्ट मैच में ही इन्होंने बासठ रन की पारी खेल के आ रहे हैं, तो थोड़ा सा इस पर भी ध्यान देना चाहिए। ऑलराउंडर मैंने चार पिक किया, लेकिन चार से कुछ नहीं होने वाले। इस बादर लास्ट मैच पे चालीस रन, साथ में पार्ट टाइम गेंदबाजी करते हैं, ध्यान देना है। इनसे ज़्यादा ध्यान मोहम्मद फैजन खान में देना है। लास्ट के एक दो मैच से गेंदबाजी ये नहीं कर रहे, लेकिन बल्लेबाजी अच्छा करते हैं, ओपन आते हैं और उधर वो ये दस ओवर भी कर डालते थे किसी किसी मैच में।
आमिर यामिन क्या खेलेंगे? खेलेंगे तो एक बढ़िया पिक होगा और पिक भी करेंगे। अब किन के जगह पिक किया जाए थोड़ा सा मुश्किलें तो आ रही है। तीन गेंदबाज मैंने यहाँ पर पिक जरूर किया, यू मीर, मोहम्मद हसनैन, एस धानी को, लेकिन जेड गोहर के ऊपर यहाँ पर रिस्क लिया हूँ, ये एक बहुत बड़ा रिस्क हो जाएगा। तो मैं सोच रहा हूँ कि किन के जगह यहाँ पर जेड गोहर को लिया जाए, तो थोड़ा सा यहाँ पर दिक्कतें आ रही है। टीम कॉम्बिनेशन देखोगे तो रिस्की कॉम्बिनेशन, आमिर यामिन ऑलराउंडर में बेहतर है, इनके अलावा बल्लेबाजी में ओ यूसुफ बेहतर है, विकेट कीपिंग में दोनों विकेट कीपर लगभग एक सामान्य है और गेंदबाजी में जेड गोहर। तो मैच रिस्क की है, जीएल पे फोकस करो। वैसे अगर यदि कोई बड़ा प्लेयर एक दो ना खेले तो फिर एडजस्ट हम लोग कर लेंगे। तो दोस्तों खुद से आप लोग खेल लेना, अगर यदि लाइनअप ना आए तो मैं टीम दूंगा, मैं बार बार कर रहा हूँ, लाइनअप आएगी तो टीम नहीं दूंगा। तो दोस्तों फिलहाल के लिए मैं अपने वीडियो को यहीं समाप्त करता हूँ, सीधा मिलता हूँ इस मैच के अपडेट के साथ अपने Telegram channel domestic playing eleven पे।